मैं चाहता हूं कमेंट करो मैं सालों तक करने वाला हूं अब मैं रुकने वाला नहीं हूं बस यह आपके लिए बहुत फायदे मन दे दोस्तों इससे बड़ी फायदे वाली चीज आपके लाइब में कभी नहीं होने वाली है अरे कृष्णा सालों तक ब्रहमचरे कैसे करें ए बहुत बड़ी बात है दोस्तों 20 एपिसोड हो चुके हैं हमारे अगर आपने एक भी एपिसोड नहीं देखा है और अगर आप नए है देन देखना जरूर दोस्तों हर वीडियो में आपको कुछ नई ट्रिक्स पता लगती हैं ब्रह्मचरे में रहने के लिए ब्रह्मचरे को समझेंगे दोस्तों और आज की वीडियो उन लोगों के लिए होने वाली है जो लोग बूलते हैं जमके हस्तगरिया करो जितना आपका शरीर मागे उतना कर लो और हस्तगरिया से कोई नुकसान नहीं होता है प्रह्मचरे करने के नुकसान ही नुकसान है बूलते हैं उनको बता दें आज कि कितने सारे पायदे होते हैं और अस्तगरिया करने के कितने सारे नुकसान होते हैं देख लेना मेरे भाई हो समाई वेस्ट नहीं करूंगा आपका तो जो बोलते हैं अस्तगरिया करो ब्रह्मचरे मत करो उनको जो कि आपको यह बोलते हुए दिखे उनको य चारे करूंगा तो मुझे किसी भी तरकी बिमारी लगने से पहले हजार बार सोचेगी और कभी लग नहीं पाएगी यह समय ला मेरे बाई जैसे थंड़ के टाइम पे खांसी जुखाम होना और गर्मी के समय गर्मी सहना पाना इस तरकी बहुत सारी समय दोस्तों बहुत सारी विमारियां इस दूनिया में लेकिन ब्रहम हजारी को इन में से बहुत कम ही लगपाती है दोस्तों के बाद बूलना यह करोंगा तो मेरा दिमाग बहुत ज्यादा चंचल बन जाएगा दुरवल बन जाएगा कामी बन जाएगा और पापी बन जाएगा और कोई भी प्रतिग्या कोई भी चैलेंज मैं कर नहीं पाऊंगा यह बहुत बड़ा सच है दोस्त जो अस्तिक्रिया करेगा उसका दिमाग चंचल बन जाता है वो मन न तो मेरे विचार एक जगह पर रहे नहीं पाएंगे, ठिक नहीं पाएंगे, ये बहुत बड़ा सच है, उसके बाद बुलना की हस्तक्रिया करने से उसका दिमाग मैं गर्मी छा जाएगी, आखों में जलन होना और आखों से पानी आना, इस तरह के समझें ब्रह्मचारी को कभ दाते में, कमर में, रीड की हड़ी में और छाती में बार बार दर्द होता है, इसलिए मुझे अस्तक्रिया नहीं करनी चीए, लेकिन प्रह्मचारी को ये समझें बहुत कम होती हैं, दोस्तों होती ही नहीं है सच में, मान के चलो, उसके बाद ये बोलना की उनको अस्तक्रि बदभू आती है दोस्तों लेकिन एक ब्रह्मचारी रोज एक्सरसाइज करता है रोज पसीने बाता है रोज ना आता है और उसके शरीर में बदभू नहीं आपाती दोस्तों इसलिए दांतों को बिल्कुल साफ रखना चाहिए आपको उसके बाद एक बहुत बड़ी समश्या जो कि अभी नहीं आएगी लेकिन बार में आएगी वो ये होती है कि कमर का जुक जाना और हमेशा जुक कर बैठना और जुक कर चलना कंदो का जुक जाना दोस्तों जैसे एक बुड़ा व्यक्ति हो जाता है वैसा एक हस्तगरिया करने वाला बन जाता है ध्यान रखना लेकिन ब्रह्मचारी की आवाज बहुत कोमल रहती है और लोग उसे सुनना पसंद करते है इसलिए खाजाते हैं दोस्तों की ब्रह्मचारे करना चाहिए आपको और एक चोटी से रिक्वेस्ट दोस्तों हमारे वीडियो की एडिटिंग अगर आपको अच्छी ना लगे तो उस पर ध्यान ना दे जादा लेकिन इन बातों को सुनें और अपनी लाइफ में एपलाई करें और इनको ध्यान से अपने मन में रखें इनको आप चाहें तो नोट भी कर सकते हैं दोस्तों लेकिन एडिटिंग को जादा मत देगा दोस्तों क्योंकि हम एडिटिंग के दिखने लगती हैं और चाती ऊपर नीचे या कह सकते हैं दोस्तों गाहिनो केमेस्टिया की जो समश्या होती है दोस्तों अस्तक्रिया करने वाले को आ जाती है उसके बाद एक और बोलना की आखों में चाहियां पढ़ना आखों में डार के सरकल पढ़ना यह अस्तक्रिया क बहुत अच्छी लगती हैं, सुन्दर होती हैं, तो जितना आप रमजरे करेंगे, आपके शरीर में ये सारे के सारे चेंज़े जाने लग जाएंगे दोस्तों, आपके जीवन में बहुत पाउरफुल चेंज़े जाते हैं, ये समझ लेना, उसके बाद एक और चीज बोलना उ और दीरे दीरे उसके जीवन से संपत्ती और संतती सब कुछ नश्ट हो जाती है, अधर्म विचार वो पाप का बढ़ना ये हस्त्रिया करने वाले के साथ होता है, उसके बाद ये बोलना की हस्त्रिया करने से आयू कम होने वाली है, घड़ जाती है, और कुस लोग मरना तो पहले भी है, मरना तो बाद में भी है, तो क्यों ना पहले ही मर लिया जाए, क्या ही फरक पड़ता है, तो मैं कहता हूँ दोस्तों, चाहे पहले मरना है, चाहे बाद में मरना है, लेकिन ये जीवन स्वस्त जीना है, स्वस्त रहकर मरना है, समझ लेना मेरे बाईू जितना स्वस्त्र होगे जीवन जीने में मज़ा आएगा लेकिन जीवन जीते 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 मरे के समान हूँ हस्त गिर्या करके वीरे का नाच करके अंदर से खोकले पड़ गए हूँ तो जीवन का कोई महत्तों नहीं रह जाएगा यह समझ देना मेरे बाई और पंस्ट ग्रिया करने वाले में एक बहुत बड़ी समझा जो की बहुत साएं लोग कमेंट करते हुए भी या कि जो ब्रभ्रमु चैरी की बातें कर रहे है उपने मंन की मनमानी करना और अपनी मस्ति में रयना कुछ लोग कमेंट करते हैं भई या facts is life मैं तो रोज facts करता हूँ रोज जाता हूँ इस office और रोज मज़े करता हूँ मैं कहता हूँ कब तक करेगा मेरे भाई ऐसा कभी तो रुखना पड़ेगा और इतनी सारे समश्या हैं आपके शरीर में आ जाते हैं दोस्तों तो समझ लेना मेरे भाई रुक जाओ अभी भी समय हैं बहुत समय हैं आपके पास सालों तक करो और इस जीवन को ब्रह्मचारी की तरह जीना सीखो लाइप में सच में हमेशा खुश रहोगे यह तो सिकन का मज़ा आपको कभी भी सुक नहीं देने वाला है विनाश यकाले विपरीत बुद्धी जब मनुष्य का विनाश होने वाला होता है तो उसकी बुद्धी फिर जाती है और वो विविचार में फैज जाता है गलत काम में फैज जाता है गलत चीजें देखने में फ़ई जाता है और गलत चीजें करने में फ़ई जाता है तो ये विपरीत बुद्धी का लक्षण है तो इस बात को ध्यान रखना और एक और बात कहना दोस्तों कि मैं हस्त गर्या करता हूँ तो मुझे बहुत ज़़ा दुख होता है और मुझे बहुत अजीव लगता है कि मैं किसी एक जीट का गुलाम हूँ एक आदत का गुलाम हूँ जिसे मैं छोड़ने ही पार हूँ इसलिए मुझे इस कार्य को नहीं करना चाहिए और ब्रहमचर्य करना चाहिए के दिल से और आपको समझना चाहिए कि दोस्तों केबल 30 दिन नहीं केबल 10 दिन नहीं बलकि मुझे बहुत सालों का लक्ष बनाना है क्योंकि मेरे लाइफ इतनी छोटी नहीं है आपके लाइफ बहुत बड़ी है दोस्तों इस लाइफ को बनाना है अच्छे से जीना है में बड़े बड़े लक्ष पाने हैं और विश्वास करो मेरे भाईयों मैं बहुत सारे लोग के कमेंट परता हूं जब मैं उनकी शगल देखता हूं तो कुछ लोग की शगल देखके लगता है कि यार इन्होंने कुछ ज़्यादा क्रियाय कर दी हैं और यह बहुत दुखी है लेकिन कुछ लोग का एटिट्यूड और कुछ लोग की सकल मैं बहुत परिवरतन दिखता है दोस्तों देखते पता लगता है कि यार यह इन्सान का एटिट्यूड बदल चुका है बरह मुचले करते हुए और यह खुछ रहने लग गया है लाइप में दोस्तों आखों में आपके दिखना चाहिए कि आपके पास एक बहुत बड़ा लक्ष है हमेशा जो कि आप पाके रहोगे 100% पाओगे दोस्तों खुद पर विश्वास रखना बस और अंत में क्या होता है दोस्तों जो हस्तगरिया बहुत जाला कर देते हैं उसके बाद हमेशा अंदर से दुख उकर फोकस नकरवाना और ग्रिट में रहकर म्रने का विचार अंग में इतने सारे प्रमु कचुन है दोस्तों ब्रमशेर नाश के और इंधा रख्या मैं हमेशा सफल होता है जो चाहता है वह पा लेता है और व्यवहार उसका पा वहुए बहुत अच्छा बन जाता है लोग एक व्यक्ति उनको पसंद करने लगता है इसलिए संयम के साथ अच्छे कारे करो भगवान का ध्यान करो भगवान में मन लगाओ हर एक व्यक्ति आपकी तरवाकर्शित होगा दोस्तों जब आप भगवान को पूस्थना शुरू करते हो तो यह सारे बातें आपको ध्यान रख में कभी नहीं वाली है और यहां तक वीडियो देख रहे हो तो लाइक भी कर देना दोस्तों मैं देखता हूँ यार अंटेसंट रिल्स में तो लाखो में लाइक्स होते हैं लेकिन हमारी वीडियो में एक भी लाइक नहीं हो रहा है कोई फायदा ही नहीं हो रहा है लेकिन अगर आप चाहें तो दोस्तों मुझे लाइक की कोई चिंता नहीं है लेकिन अगर आप चाहें तो दोस्तों जरूर करे हैं दोस्तों मैं चाहता हूं ऐसे कॉंटेंट को भी सब्वोड मिले और हमारे सब्सक्राइबर अटक चुके हैं तो इनको थोड़ा सा और बढ़ाओ अरे क्रिश्ट